जय हिंद विद्यार्थियों, मैं रामनाथ पटले इस यूट्यूब चैनल Masabji में आपका स्वागत करता हूं। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हम कक्षा ग्यारहवीं की हाल ही में संपन्न वार्षिक परीक्षा के अर्थशास्त्र विषय के प्रश्न पत्र का विश्लेषण करेंगे। यह प्रश्न पत्र वार्षिक परीक्षा 2022-23 का प्रश्न पत्र है। जिन विद्यार्थियों ने कक्षा ग्यारहवीं कला एवं वाणिज्य संकाय के अंतर्गत अर्थशास्त्र विषय की परीक्षा दी है, वे इस वीडियो को देख करके अपने प्राप्तांकों का अनुमान लगा सकते हैं तथा जो विद्यार्थी इस वर्ष कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ने वाले हैं उनके लिए भी यह प्रश्न पत्र Model paper के रूप में बहुत ही उपयोगी है। तो वीडियो को अंत तक देखें तथा आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, जिससे कि आपको Masabji के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे। तो आइए देखते हैं कक्षा ग्यारहवीं वार्षिक परीक्षा 2022-23 का अर्थशास्त्र विषय का यह प्रश्न पत्र। प्रश्न पत्र कुल 80 अंकों का था और प्रश्नों की संख्या थी 23। प्रश्न क्रमांक 1 से 32 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिनमें सही विकल्प 6 अंक, रिक्त स्थान 6 अंक, सही जोड़ियां 6 अंक, सत्य असत्य 7 अंक, एक शब्द या वाक्य में उत्तर 7 अंक संबंधी प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक 6 से 15 तक अति लघुत्तरीय प्रश्न है और प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक है। इसी तरह प्रश्न क्रमांक 16 से 19 तक लघुत्तरीय प्रश्न है और प्रत्येक प्रश्न पर 3 अंक आवंटित हैं और उत्तर लिखने की शब्द सीमा है 75 शब्द। प्रश्न क्रमांक 20 से 23 तक विश्लेषणात्मक प्रश्न है और प्रत्येक प्रश्न के लिए 4 अंक निर्धारित है। उत्तर लिखने की शब्द सीमा है 120 शब्द। प्रश्न क्रमांक 6 से 23 तक सभी प्रश्नों में आंतरिक विकल्प दिए गए। प्रश्न पत्र अंग्रेजी और हिंदी दोनों ही माध्यम में दिया हुआ है। आइए देखते हैं प्रश्न क्रमांक 1, सही विकल्प चयन कर लिखिए। इसके अंतर्गत पहला है, जब आप कोई नौकरी करते हैं तब आप कहलाते हैं। विकल्प अ कर्मचारी, ब वितरक, स उत्पादक, द विक्रेता। तो सही उत्तर है अ कर्मचारी। दूसरा, दो चरों के बारंबारता वितरण को इस नाम से जानते हैं। विकल्प अ एक विचर वितरण, ब बहुचर वितरण, स द्विचर वितरण और द उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है द्विचर वितरण, विकल्प सा सही है। तीसरा, नई आर्थिक नीति आरंभ की गई। विकल्प अ उन्नीस सौ बानवे, ब उन्नीस सौ इक्यानवे, स उन्नीस सौ पचास और द उन्नीस सौ अड़तालीस। तो सही उत्तर है ब उन्नीस सौ इक्यानवे। चौथा, मानव पूंजी निर्माण के स्रोत हैं अ शिक्षा, ब स्वास्थ्य, स प्रवासन और द उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर सही उत्तर है द उपर्युक्त सभी। पांचवा, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम पारित किया गया। अ 2005 में, ब 2006, स 2003 और द 2001। तो सही उत्तर है अ 2005 में। छठवां, चीन में द ग्रेट लीप फॉरवर्ड अभियान कब प्रारंभ किया गया? विकल्प अ उन्नीस ब उन्नीस सौ पैंसठ, स उन्नीस सौ अंठावन और द उन्नीस सौ छप्पन। तो सही उत्तर है स उन्नीस सौ अंठावन। अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर अंग्रेजी वर्जन दिया हुआ है, जिसमें भी आप देखें कि पहले विकल्प में ए एम्प्लाई सही है, दूसरे में सी बाइवेरिएट डिस्ट्रीब्यूशन सही है, तीसरा the economic policy was launch in, इसमें बी 1991 सही है, चौथा what are the sources of human capital formation, इसमें D all of the above सही है, पांचवा national rural employment guarantee act passed in the year 2005 और छठवां when was the great leap forward Abhiyan campaign started in China, तो 1958। अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नंबर एक, स्थान के आधार पर आंकड़ों का वर्गीकरण खालिस्तान वर्गीकरण कहलाता है, तो यहाँ हम लिखेंगे स्थानिक वर्गीकरण। दूसरा, मध्यिका उस चर का स्थितिक मान है जो वितरण को खालिस्तान भागों में बांट देता है, तो यहाँ लिखेंगे दो। तीसरा, खालिस्तान को आर्थिक बैरोमीटर के रूप में जाना जाता है, यहाँ हम लिखेंगे सूचकांक या निर्देशांक। वर्ष खालिस्तान में शिक्षा का अधिकार कानून बनाया गया, तो यहाँ पर लिखेंगे हम सन 2009। पांचवा, ग्रामीण विकास एक खालिस्तान शब्द है, यहाँ लिखेंगे हम व्यापक। छठवां, पृथ्वी और समुद्र के वातावरण के औसत तापमान में वृद्धि को खालिस्तान कहते हैं, यहाँ लिखेंगे हम वैश्विक उष्णता या ग्लोबल वार्मिंग, दोनों ही लिख सकते हैं। अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थी देखें फिल इन द ब्लैंक्स, इसमें फर्स्ट है the classification of data on the basis of location is called, तो ये स्पेशियल क्लासिफिकेशन। दूसरा, median is positional value of the variable that divides the distribution into two parts. Third, index is known as economic barometer. चौथा, right to education act was enacted in the year 2009. Fifth, rural development is a broad term. और sixth, the increase in the average temperature of the earth's atmosphere and oceans is called global warming. अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन, सही जोड़ियां बनाइए। नंबर एक, श्रेणी में सर्वाधिक बार प्रकट होने वाला मान, इसकी जोड़ी हम बनाएंगे सा बहुलक से।
दूसरा, परास या विस्तार, इसकी जोड़ी अ आर बराबर एल माइनस एस। तीसरा, सहसंबंध गुणांक का मान होता है द ऋण एक से धन एक के बीच। चौथा, आधार वर्ष सूचकांक का मान ई यानी सौ से। पांचवा, टिस्को की स्थापना टी आई एस सी ओ अर्थात टिस्को, टिस्को की स्थापना सन 1907 में हुई, फा से बनाएंगे जोड़ी। छठवां, चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन की जोड़ी ब हिमालय पर्वत से। इंग्लिश में अगर देखें तो column A most frequently occurring value in a series, pair बनाएंगे हम मॉड से। Range A R is equal to L minus S. The value of correlations coefficient is D minus one to plus one. Index value of base year is C hundred. Establishment of TISCO F nineteen hundred seven. Chipko movement Himalaya mountain. प्रश्न क्रमांक चार, सत्य असत्य बताइए। नंबर एक, सांख्यिकी केवल मात्रात्मक आंकड़ों का अध्ययन करती है। असत्य, क्योंकि सांख्यिकी मात्रात्मक के साथ साथ गुणात्मक आंकड़ों का भी अध्ययन करती है। दूसरा, तोरण को संचयी बारंबारता वक्र के नाम से भी जाना जाता है, सत्य। तीसरा, शोधकर्ता द्वारा संग्रह किए गए आंकड़े द्वितीयक आंकड़े कहलाते हैं, असत्य, ये प्राथमिक आंकड़े होते हैं। चौथा, श्रृंखलाओं की तुलना के लिए मात्र औसत ही पर्याप्त नहीं है, सत्य। पांचवा, निजीकरण का तात्पर्य किसी सार्वजनिक उपक्रम के स्वामित्व या प्रबंधन का सरकार द्वारा त्याग से है, सत्य। छठवां, भारत का मानव विकास सूचकांक चीन की तुलना में बेहतर है, असत्य। 2016-17 के अनुसार भारत का मानव विकास सूचकांक है 0.640 और चाइना का मानव विकास सूचकांक यानी एचडीआई है 0.752, यानी चाइना की स्थिति इंडिया से बेहतर है। सातवां, जनसंख्या वृद्धि ने पर्यावरण पर भारी दबाव डाला है, सत्य। यहाँ पर अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए भी हमने सही उत्तर को रेखांकित किया है। आगे चलते हैं प्रश्न क्रमांक पाँच, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। नंबर एक, चरम पदों की उपस्थिति से कौन सा औसत सर्वाधिक प्रभावित होता है? तो यहाँ हम लिखेंगे अंकगणितीय माध्य या समांतर माध्य। दूसरा, परिक्षेपण क्या है? तो इसके उत्तर में हम लिखेंगे परिक्षेपण यह दर्शाता है कि वितरण का मान उसके औसत मान से कितना भिन्न है, अर्थात परिक्षेपण आंकड़ों के केंद्रीय प्रवृत्ति से फैलाव को प्रदर्शित करता है। तीसरा, सह संबंध के दो प्रकारों के नाम लिखिए। तो सहसंबंध के प्रकार धनात्मक और ऋणात्मक। चौथा, मृदा अपरदन का मुख्य कारण क्या है? तो मृदा अपरदन के मुख्य कारणों में वन विनाश, लकड़ी और चारे का निष्कर्षण, वनों में आग, अत्यधिक कृषि, इनमें से कम से कम दो कारण लिखना उचित होगा। पांचवा, सीएनजी का पूरा नाम क्या है? सीएनजी को हिंदी में संपीड़ित प्राकृतिक गैस कहते हैं, यानी सीएनजी का जो फुल फॉर्म है वह है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। छठवां, किस देश में एक बच्चे की नीति घोषित की गई थी? तो उत्तर है चीन। सातवां, एचडीआई का पूर्ण रूप लिखें। एचडीआई का पूर्ण रूप है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी मानव विकास सूचकांक। अंग्रेजी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए यहाँ पर हमने अंग्रेजी में भी आंसर दिए हुए हैं। आइए अब देखते हैं दो अंक वाले प्रश्न। इसमें प्रश्न क्रमांक छः, उपभोग का अर्थ लिखिए। उपभोग क्या है? उत्तर में हम लिखेंगे, आवश्यकता को संतुष्ट करने के लिए वस्तु या सेवा को क्रय करना उपभोग कहलाता है। अथवा में प्रश्न है, आर्थिक और अनार्थिक क्रियाओं में अंतर। तो आर्थिक क्रिया हम किन्हें कहेंगे? धन प्राप्त करने हेतु की जाने वाली क्रियाएं आर्थिक क्रियाएं कहलाती हैं, जैसे पिता द्वारा काम पर जाना। अनार्थिक क्रिया ऐसी क्रियाएं जिसमें धन का लेन देन नहीं होता, जैसे माँ द्वारा बच्चे की देखभाल। सातवां, प्राथमिक आंकड़े कैसे एकत्रित किए जाते हैं? प्राथमिक आंकड़े एकत्रित करने के लिए शोधकर्ता को सर्वेक्षण करना होता है और सर्वेक्षण करने के लिए प्रश्नावली या अनुसूची तैयार करना होता है। और इस प्रश्नावली या अनुसूची में जो प्रश्न है, इन प्रश्नों को सूचनादाता के पास जाकर के जानकारी एकत्रित करनी होती है, यानी साक्षात्कार करना होता है। अथवा में प्रश्न है, द्वितीयक आंकड़ों के संग्रहण के स्रोत लिखिए। द्वितीयक आंकड़े वे होते हैं जिन्हें अन्य व्यक्ति या संस्था द्वारा एकत्रित किया गया होता है। तो ये आंकड़े हमें सरकारी रिपोर्ट, दस्तावेज, समाचार पत्र, पुस्तकें या वेबसाइट आदि से प्राप्त होते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन क्या करता है? राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन यानी एनएसएसओ विभिन्न सामाजिक आर्थिक मुद्दों पर सर्वेक्षण कार्य करता है, जिसमें साक्षरता, विद्यालयी नामांकन, रोजगार, विनिर्माण, स्वास्थ्य, फसल अनुमान, उद्योगों का सर्वेक्षण, विभिन्न प्रकार के मुद्दों पर आंकड़े संग्रहित किए जाते हैं। अथवा में प्रश्न है, सतत चर के दो उदाहरण लिखिए। सतत चर के उदाहरण हैं ऊंचाई, भार, समय, दूरी। सतत चर कोई भी संख्यात्मक मान हो सकता है, जैसे एक दो तीन, या भिन्नात्मक संख्या हो सकती है एक बटे दो, एक बटे तीन इत्यादि, या दशमलव भिन्न भी हो सकते हैं वन पॉइंट फोर वन फोर। तो सतत चर कोई भी संख्यात्मक मान हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, समांतर माध्य की विशेषताएं लिखिए। समांतर माध्य की विशेषताएं हैं कि यह समस्त पदों पर आधारित होता है, यह चरम मूल्यों से प्रभावित होता है और माध्य से मदों के विचलन का योग शून्य होता है। तो तीन में से कोई दो हम इसमें लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न आंकड़ों से समांतर माध्य की गणना कीजिए। बीस, पंद्रह, पच्चीस, दस और तीस।
तो समांतर माध्य ज्ञात करने का सूत्र है बार एक्स बराबर सिग्मा एक्स बटे एन, सिग्मा एक्स यानी समस्त पदमूल्यों का योग। तो यहाँ पर हम पदमूल्यों का योग कर देते हैं, बीस धन पंद्रह धन पच्चीस धन दस धन तीस बटे पाँच। पाँच क्यों? क्योंकि यहाँ पर पदमूल्य यहाँ पर पाँच। सिग्मा एक्स का मान आता है हंड्रेड, इसको हम डिवाइड करते हैं पाँच से, तो इस तरह से बीस जो आया ये समांतर माध्य है। अगला प्रश्न है, विस्तार की परिभाषा लिखिए। तो विस्तार या परास किसी वितरण में अधिकतम व न्यूनतम मानों के अंतर को विस्तार या परास कहते हैं और इसका सूत्र है आर बराबर एल माइनस एस। अथवा अपकिरण की माप के उद्देश्य लिखिए। अपकिरण की माप के उद्देश्य श्रेणी की बनावट का ज्ञान कराना तथा दूसरा है माध्य किस सीमा तक समूह का प्रतिनिधित्व करता है का ज्ञान कराना, दो या दो से अधिक श्रेणियों के मध्य असमानताओं की तुलना करना। अगला प्रश्न है, आर्थिक प्रणाली क्या है? तो वह प्रणाली जिसके द्वारा लोग जीविका प्राप्त करते हैं। इसमें समाज की सभी गतिविधियां जैसे कि उत्पादन, विनिमय, उपभोग का समावेश किया जाता है। आर्थिक प्रणालियां तीन तरह की होती हैं, समाजवादी, पूंजीवादी और मिश्रित। हमारे देश में समाजवादी और पूंजीवादी दोनों का मिला-जुला रूप यानी मिश्रित आर्थिक प्रणाली प्रचलन में है। अगला प्रश्न है, योजना क्या है? तो योजना निर्दिष्ट लक्ष्यों की पूर्ति के लिए देश के संसाधनों का प्रयोग किस प्रकार किया जाए तथा निश्चित समयावधि में लक्ष्यों की पूर्ति हेतु सुनियोजित कार्यक्रम को योजना कहते हैं। भारत में पांच वर्षीय योजना प्रचलित है, जिन्हें हम पंचवर्षीय योजनाएं कहते हैं। अगला प्रश्न, भौतिक और मानव पूंजी में क्या अंतर है? भौतिक पूंजी निर्माण आर्थिक और तकनीकी प्रक्रिया है, मानव पूंजी का निर्माण सामाजिक प्रक्रिया है। भौतिक पूंजी दृश्य होती है, इसमें देखी जाने वाली सभी वस्तुएं आ जाती हैं, लेकिन मानव पूंजी अदृश्य होती है। भौतिक पूंजी अन्य वस्तु की तरह क्रय विक्रय की जाती है, खरीदी या बेची जा सकती है, लेकिन मानव पूंजी को बेचा नहीं जा सकता। मानव पूंजी की सेवाओं को ही बेचा जा सकता है। जैसे कि किसी मजदूर को आप काम पर रखते हो तो आप उसे खरीद नहीं लेते हो, बल्कि उसकी सेवाओं को खरीदते हो। भौतिक पूंजी से भौतिक पूंजी का जो स्वामी है वही लाभान्वित होता है, लेकिन मानव पूंजी से पूरा समाज लाभान्वित होता है। जैसे एक डॉक्टर या एक शिक्षक की सेवा से पूरा समाज लाभान्वित होता है। अथवा में प्रश्न है, सांसद आदर्श ग्राम योजना क्या है? अक्टूबर 2014 में भारत सरकार ने सांसदों के निर्वाचन क्षेत्रों से सांसद आदर्श ग्राम योजना यानी एस ए जी वाई की शुरुआत की। इसके तहत सांसद अपने क्षेत्र के एक गांव को गोद लेकर मॉडल गांव के रूप में विकसित करते हैं। तो यह है सांसद आदर्श ग्राम योजना।
अगला प्रश्न, स्वनियोजित श्रमिक किसे कहा जाता है? कोई व्यक्ति जो अपने उद्यम का स्वामी और संचालक होता है उसे स्वनियोजित श्रमिक कहा जाता है, जैसे कि कोई दुकानदार जो अपना स्वयं का व्यवसाय करता है तथा कोई उद्यमी, उद्योगपति या कोई कंपनी का मालिक, ये स्वनियोजित श्रमिक कहलाते हैं। अथवा बेरोजगारी किसे कहते हैं? एनएसएसओ के अनुसार, यानी राष्ट्रीय न्यादर्श सर्वेक्षण संगठन के अनुसार, बेरोजगारी वह अवस्था है जिसमें व्यक्ति काम के अभाव में बिना काम के रह जाते हैं, जबकि वे प्रचलित मजदूरी दर पर काम करने के इच्छुक होते हैं। यानी काम करने के इच्छुक व्यक्ति को जब काम ना मिले तो हम इसे बेरोजगारी कहते हैं। अगला प्रश्न है, मानव विकास के विभिन्न संकेतक कौन से हैं? तो मानव विकास के संकेतक हैं जीवन प्रत्याशा, किसी देश में लोगों की जीवन प्रत्याशा कितनी है, प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद, गरीबी की रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की संख्या, शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर, स्वच्छता, स्वच्छ पेयजल, कुपोषण, ये मानव विकास के विभिन्न संकेतक हैं। अथवा द ग्रेट लीप फॉरवर्ड अभियान का उद्देश्य क्या था? सन उन्नीस सौ अंठावन में चीन में व्यापक औद्योगिकरण के लिए बड़े पैमाने पर देश का औद्योगिकरण किया गया, जिसे ग्रेट लीप फॉरवर्ड अभियान के नाम से जाना जाता है। इस अभियान के अंतर्गत लोगों को अपने घर के पिछवाड़े में उद्योग लगाने के लिए प्रेरित किया गया, साथ ही कम्यून कृषि प्रारंभ की गई। कम्यून कृषि अर्थात सामूहिक खेती वहां पर प्रारंभ की गई। अगला प्रश्न है, क्षेत्रीय और आर्थिक समूह के गठन के कारण लिखिए। क्षेत्रीय और आर्थिक समूह का गठन क्यों किया जाता है? तो विभिन्न देशों के जो क्षेत्रीय और आर्थिक समूह होते हैं, जैसे ब्रिक्स, जी सेवन, आसियान, तो विश्व में विभिन्न देशों के बीच में बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण पड़ोसी देशों की आर्थिक व्यवस्थाओं की जानकारी लेने के उद्देश्य से तथा मानव विकास के विभिन्न संकेतकों में अपने देश की स्थिति बेहतर करने के लिए ऐसे अलग-अलग उद्देश्य से क्षेत्रीय और आर्थिक समूहों का गठन किया जाता है। वर्तमान समय वैश्वीकरण का समय है। सभी देश एक दूसरे के साथ मिलकर के विकास के पथ पर आगे जाना चाहते हैं, इसलिए इस तरह क्षेत्रीय और आर्थिक समूहों का गठन किया जाता है। अगला प्रश्न, किन क्षेत्रों में भारत की स्थिति पाकिस्तान से बेहतर है? तो जीडीपी तथा एचडीआई, जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद, प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद तथा एचडीआई यानी मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक पाकिस्तान से बेहतर है। एचडीआई में भारत की रैंक 130 है और पाकिस्तान की 150 है। इसी तरह शिशु मृत्यु दर भारत की तुलना में पाकिस्तान में अधिक है तथा जीवन प्रत्याशा भी पाकिस्तान में भारत से कम है। तो ये ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें भारत की स्थिति पाकिस्तान से बेहतर है। विद्यार्थियों, आज के इस कालखंड में हमने एक अंक वाले वस्तुनिष्ठ प्रश्न तथा दो अंक वाले अति लघुत्तरीय प्रश्नों एवं उनके उत्तरों की जानकारी आपको दी। कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए, यानी जो विद्यार्थी इस वर्ष कक्षा ग्यारहवीं में हैं, उनके लिए ये प्रश्न आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है, उनकी अच्छी तैयारी करें। साथ ही जिन विद्यार्थियों ने अभी-अभी कक्षा ग्यारहवीं की वार्षिक परीक्षा दी है, वे अपने प्राप्तांकों का अनुमान इन उत्तरों को देखकर लगा सकते हैं। और ये सभी उत्तर आपकी जो एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक है उस पर आधारित उत्तर हैं। आपने हो सकता है कि इन उत्तरों के अलावा इनसे मिलता-जुलता कोई अन्य उत्तर लिखा होगा जो कि प्राइवेट प्रकाशनों की पुस्तक के आधार पर होगा, तब भी वे सही हैं, गलत नहीं हैं। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपको परीक्षा में कितने अंक मिलेंगे। शेष प्रश्नों की जानकारी हम आने वाले किसी वीडियो में देंगे। वीडियो के अंत में आपसे पुनः आग्रह है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह परीक्षा उपयोगी जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।